मिश्रित सितापुर कोतवाली शेत्र के अंतरगत कस्वा मिश्रित के महला चंदुपुर निवासी सीमा पत्नी लालता प्रसाद ने प्रभारिन रिक्षक को एक शिकायती पत्र दे कर आरोप लगाया है कि उन्हों ने मकान निर्मित कराने हे तू वर्ष 2007 में भूमी खरीद कर मकान बनवाया था जिसका एक रास्ता पूरब दिशा की ओर और दूसरा रास्ता पशिन दिशा की ओर सीतापुर हरदोई मार की तरफ था परन्तु श्रीकांत, कमलाकान, दुर्गेश कुमार, अवधेश कुमार, ललित कुमार आधी लोग उनके मकान के चारो ओर दीवार बना कर दोनों रास्तों को घेट लगा कर बंद कर दी है पीडित महिला का आरोफ है कि मकान के चारो ओर बाउंडरी बन जाने से उनके मकान का रास्ता पूरी तरह से बंद हो गया है उसने कोटवाली से लेकर जनपत के उच्चा दिकारियों को मामले का शिकायती पत्र दिया है परन्तु कोई कारवाई नहीं हो रही है इसलिए पीडित महिला ने जिला प्रशाशन का ध्यान इस ओर आकरशित करवाते हुए रास्ता खुलवाय जाने की मांगी है तहसिल समवादा ता ग्यानेंदर महुर्यक रिपोर्ट का और रास्ता कहां से नहीं दिया जा रहा है और इधर भी दिवाल बनी हुई है और इधर भी दिवाल बनी हुई है इधर भी दिवाल वनी हुई, इधर भी दिवाल वनी है, इधर सामने एक गेट लगा है, और इधर से किसी इनको रास्ता निकलने को नहीं दिया जा रहा है, तो दादी आप ये बताईए, आपने कहीं कोई सिकाज पत्र दिया नहीं? यह मैंने थाने में भी सिगायत पत्र दिया है, यहां अपने असील में भी दिया है, लिकिन कोई सुनवाई हमारी नहीं हो रही है और यह लोग भूखत धंकाते हैं हमको, कहते हैं अपना मकान बेच लो, क्यों लिया यहां आ अपने, क्यों खरीदा हाँ हमँ को दे दो मिकान बेच लो चाहें, जैसे कहते कि नच कियो थे? आरे फिर जहां करवाई कीजिए ये इसजीम के पास जायए लिफपाल के पास जायए और विजाये पे 라स्ता मिले वाहां लीजिए से जोड़ी के बाहना कर दो फिरॉस टोड़ते हैं